हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद एंड स्वागत आपका pkm_special_classes में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं यहाँ पर तीन सेगमेंट को। पहला सेगमेंट है कि एबीटी का डीवी कब तक होगा और यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट हैं, आपने रेडी कर लिया है या नहीं, इसके विषय में बात करेंगे। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर मुख्य सेविका का एग्ज़ाम कब तक होगा और यहाँ पर थर्ड सेगमेंट की बात करेंगे कि वीडियो एग्ज़ाम की रिगार्डिंग जो है नोटिस कब तक जारी होगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दें कि अगर चैनल पे आप नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको सबसे पहले अपडेट मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर मुख्य सेविका के एग्ज़ाम के बारे में। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि इसका जो नोटिस जारी हुआ था, नोटिफिकेशन जो रिलीज हुआ था, यह 3/8/2022 को, यानी मुख्य सेविका का जो नोटिस जारी हुआ था 3/8/2022 से इसका एप्लीकेशन बिगन हुआ था और इसका जो लास्ट डेट था 24/8/2022 था और फी पेमेंट करने की जो लास्ट डेट थी 24/8/2022 थी। तो फ्रेंड्स, अभी तक जो है इसके रिगार्डिंग कोई नोटिस जारी नहीं की गई, इसका एग्जाम कब तक होगा। तो यहाँ पर देखिए 2693 वैकेंसी थी। तो फ्रेंड्स, आपको बता दें कि ये देखिए 30 अप्रैल को आपका फॉरेस्ट गार्ड का एग्ज़ाम लगा हुआ है, ठीक है, फॉरेस्ट गार्ड का एग्ज़ाम लगा हुआ है। और देखिए आयोग जो है दो एग्ज़ाम पर अभी काम कर रहा है। तो पहला है फॉरेस्ट गार्ड पर, ठीक है, और दूसरा जो है आपका है जो ग्राम विकास अधिकारी का पेपर है, यानी वीडियो री एग्ज़ाम का पेपर है, यह 18 जून को जो डेट निकल के आ रही इस पर वर्क कर रहा है। उसके बाद ही यहाँ पर मुख्य सेविका का एग्ज़ाम होने की प्रबल संभावना रहेगी। तो आपका मुख्य सेविका के रिगार्डिंग जो नोटिस जारी होगी आपका यहाँ पर 18 जून के बाद ही जारी होगी, ठीक है। जब आपका वीडियो का एग्ज़ाम हो जाएगा उसके बाद ही यहाँ पर मुख्य सेविका के रिगार्डिंग नोटिफिकेशन जो है जारी किया जाएगा कि इसका एग्ज़ाम कब तक होगा। तो यहाँ पर हमने बात कर लिया मुख्य सेविका का एग्ज़ाम कब तक होगा। तो मुख्य सेविका का एग्ज़ाम के रिगार्डिंग जो नोटिस जारी होगा आपका 18 जून के बाद ही जारी होगा। तो अपनी तैयारी को आप कंटिन्यू रखिए और उसके बाद जहाँ से आप टेस्ट लगा रहे हैं तो टेस्ट को लगाते रहिए। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर जो है एबीटी का डीवी कब होगा। तो देखिए एबीटी के डीवी के बारे में बता दें कि देखिए यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है इसके रिगार्डिंग हमने कई वीडियो बनाया है। जैसे इसमें आपका इनकम सर्टिफिकेट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट। अगर आपके पास जैसे पुराना वाला तो नहीं, ठीक है, यहाँ पर न्यू आप सर्टिफिकेट जो है इशू करवा लीजिए, नया सर्टिफिकेट बनवा लीजिए, यानी आय, जात, निवास, ये सभी चीज़ें आप नया बनवा लीजिए। और उसके बाद जो आपका निर्वाचन कार्ड अगर नहीं है तो निर्वाचन कार्ड बनवा लीजिए, बाकी आपका अदरवाइज आधार कार्ड से काम चल जाएगा, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट सब रेडी रखिए ताकि वहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो।
और यहाँ पर काफ़ी स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं कि स्पेलिंग में करेक्शन करवाना है कि मदर के नेम में गलती हो गया है या फादर के नेम में गलती हो गया है। तो देखिए, इसका कोई इशू नहीं है। और उसके बाद आपके सर्टिफिकेट में जो भी गलती हुआ है आप एक एफिडेविट बनवा लीजिए, ठीक है। एफिडेविट आप बनवा लेंगे तो एफिडेविट से काम चल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब बात करते हैं एबीटी का डीवी कब तक होगा। तो एबीटी का डीवी जो है, देखिए 30 अप्रैल को आपका एग्ज़ाम इसका फॉरेस्ट गार्ड का लगा हुआ है। तो फॉरेस्ट गार्ड का एग्ज़ाम जैसे ही 30 अप्रैल को ख़त्म होगा उसके बाद जो है एबीटी के रिगार्डिंग जो है आपको डीवी का नोटिफिकेशन जो है देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो सभी डॉक्यूमेंट अपना रेडी रखिए ताकि इसमें कोई दिक्कत ना हो। तो मई मंथ में ही आपको एबीटी के रिगार्डिंग जो है नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। अब अगला नेक्स्ट बात करते हैं कि यहाँ पर वीडियो और एग्ज़ाम की नोटिस कब तक जारी होगी। तो वीडियो और एग्ज़ाम की नोटिस देखिए, जो भी एग्ज़ाम करवाए जा रहे हैं आपके 30 दिन पहले नोटिस जारी हो रही है। कितने? 30 दिन पहले नोटिस जारी हो रही है। तो वीडियो और एग्ज़ाम के रिगार्डिंग नोटिस आपको 15 मई के बाद देखने को मिलेंगे, ठीक है। यानी 15 मई तक आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा कि वीडियो और एग्ज़ाम के रिगार्डिंग, ठीक है। तो यहाँ पर हमने तीन सेगमेंट में बात किया कि एबीटी का डीवी कब होगा और मुख्य सेविका का एग्जाम कब तक होगा और एबी यहाँ पर वीडियो और एग्जाम की नोटिस कब तक जारी होगी। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में जरूर शेयर करें और फ्रेंड्स अगर चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको रे-, रेगुलर अपडेट मिलती रहे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।